तेंक यू फ्रेंट्स वेरी गुड मॉर्निंग मैं शुक्र गुजार हूं हमारे प्रधान शीरी राजेश चेतन जी का अतुल जैन जी का सुरेश रोडा जी का राजेश राटहुर जी का और अजे त्यागी जी का जो हमेशा कारेदत रहते हैं एक पे आटी के लिए कुछ न सुरेश रोडा जी का चालिस साल का अक्सपिरेंस है इस लाइन के अंदर और वो अपने अक्सपिरेंस शेर करें इससे पहले मैं चाहूंगा किसी भी भाई की जो भी अच्छी शेरिंग है उसको उसको शेर करें ग्रूप में ताकि बाकी लोगों का भी पाइदा हो आप करें पंकज सरदाना जी आज आपने कैमरा उनकी एड ग्रेट सर अनुट करके बोलें सर अवाज नहीं आ रही सरा अगली शेरिंग के लिए इसके बाद त्यार रहें पंकजी के बाद लेंगे अगली शेरिंग पंका जी इनके साथ माइक में प्रोग्लम है सब तक और किसी की शेरिंग ले लेते हैं कमलेश मैता जी आप बोलना चाहेंगे कुछ कमलेश जी अगर किसी की शेरिंग लिए तो हम आज के स्पीकर को इन्वाइट करते हैं अगर कोई शेरिंग नहीं है सुरेश अरोड़ा जी को सभी जानते हैं सुरेश अरोड़ा जी एप पे आर्ट के बोर्ड मेंबर हैं और एप पे आर्ट के ट्रेजर आर हैं सुरेश अरोड़ा जी पहले SBI बैंक में कारे रट थे वहां से इन्होंने VRS लेके LIC का अपना बिजनस शुरू किया और आज अरोड़ा जी को लगभग 40 यर्स हो गए हैं इस लाइन में अरोड़ा जी का चेहता सब्जेक्ट है Financial Freedom Financial Freedom उन्होंने इस टोपिक को इसलिए चूज किया कि उन्होंने इस चीज़ को Experience किया है अब मैं चाहूंगा तालियों के साथ अरोड़ा जी को मंतरित करें अरोड़ा जी नौ स्टेज इस यूर तालियों से वेलकम करें डिजिटल हैंड अरोड़ा साब वेलकम सर नमश्कार सभी भाईयों को नमश्कार सुनिल जी अनिल आतुर जी और सभी जातियों को त्यागी जी और अठोर जी सभी बोड़ मेंबर्स का बहुत बहुत शुक्रिया और सभी भाईयों को नमश्कार भाईयों आज का समय आज हम फाइनेंशल फ्रीडम पे फ्रीडम लीड्स तू पीस इसके उपर कुछ हम चर्चापनी करेंगे फाइनेंशल फ्रीडम अब हमारा एक एक जास्ट एक भाईयों मैंना कंपूटर सेवी ज्यादा नहीं हूं कुछ अगर पीछ में कुछ रुकावट आजाए तो चमा कर देना बाकि कोशिश कर रहा हूं कि हो जाए तो दोस्तों फाइनेंशल फ्रीडम हमारी अगर हमारे जीवन में रहती है तो रियर माहिने म हम पीस का भी अनुभव कर सकते हैं अगर फाइनेशल वरीज हमारे जीवन में आएंगी यह आमने देखा गया है कि फाइनेशल वरी जो है यह मीजर का जो डिपरेशन है अमंग दा पीपल अब आप वरीज से मतलब चिंता देखो दो तरह की एक तो होती है चिता एक होती है चिंता सुनील जी थोड़ा सा आप से इंट्रेक्शन करूगा मैं सुनील जी क्या है कि आप सभी ओडियंस के विहाद पर मैं आप से बात करता हूं कि दो तरह की मतलब एक तो चिंता होती है एक होती है चिता दोनों जलाती है जो चिता होती है ना वो जिंदे को जलाती है और जो चिंता होती है न वो जिंदे को जलाती है वहती ही बड़ी स्था वहती है चूंकि आदमी गुटढ़ के मरता है उसमें Financial worries से बहुत हमारे जीवन में एक depression भी आता है. Financial stress जो है न, एक study American scientist की, वो क्या बोलती है? Financial problem, अब मेरी स्क्रीन सबको दिखाई दे रहे हैं? दिखाई दे रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं. Financial problem are major source of stress according to the study of American Psychiatrics Association. Sometimes it may lead to diabetes. Heart disease, migraine, headache and poor sleep. ये क्या सुनी ची, हम समाज में रहते हैं, क्या इस तरह का experience करते हैं, जीन को चिंता है होती है, और वो चिंता में अपनी heart disease भी आ जाती है, कई वारी सिर में दर्द में experience होता है, कई वारी निंद में नी आती है, उनको बोड़ का लेनी पड़ती है? क्या ऐसा है? हाँ, है तो सर, ये back of the mind एक tension तो रहती है सर हमेशा, चाहिए हम बोले ना बोले, रहती तो है tension ये रहती तो है, और दूसरा जो है ना, लो लेवल अफ इंडिविज्वल एन हाउसोल मेटीयल एसे, सिगनिवेंटले, सिगनिफिकेंटले रिलेटेटेट तू डिप्रेसिव से, सिंप्टम, अब हमारी अच्छा, अब हम चिंता में रहेंगे तो हमारी इंकम का लेवल भी लो होगा, जी, और हमारे पाद जब इंकम नहीं होगी तो हमारी एसेट काहां से क्रियेट हो जाएंगी, तो एसेट भी लो लेवल की रहेगी, और फिर ये क्या काज करेंगी, हमें फिर ओर डिप्रेशन में डालेंगी, और ये भी अब्जर्व किया है, ये हिलीमो एंड गुरूडी, ये दोनों साइंटिस्ट हैं अमरेका के, इन्होंने ये भी अब्जर्व किया है, कि अब्जर्व किया है, तो उसमें डिप्रेशन के सिम्टम बहुत कम रहते हैं। ये स्टड़ी है, हिलीमो एंड गुरूडी अब्जर्व डालेक्ट प्रपोर्शनेट रेलेशन्शिप बिट्विन फाइनेंशल हाडशिप एंड डिप्रेशन। अब हमारी जो हाडशिप है, अब हाडशिप कही तरह की होती है। तो और उससे जो आती है, अब मेरे को अगर मालो पैसे की चिंता है। शायद मैं परिवार में भी अच्छे रेलेशन ना रखता हूँ, शायद समाज भी मेरे को इज़त ना करे। या क्योंकि मैं टाइम पर कमिटमेंट अपना पूरा नहीं कर पा रहा, तो समाज में भी मेरी इज़त, रिस्पेक्ट कम हो जाएगी। तो ये चीज़े हैं जो हमारे लाइफ को बहुत बड़ा इफेक्ट करती है। और ये फाइनेंचल जो हमारी फ्रीडम है, ये हमारे जीवन के लिए एक बहुत वाइटल रोल प्ले करती है। और इसी दिए, ये फाइनास मीन्स क्या है? मनी। इन्दारिटली हम लोकल अगर लेंग्विज में भूले, फाइनास मीन्स मनी। इट प्लेज एव वाइटल रोल इन वर लाइफ। अब हमारे पाँ पीस रहेगी। और पीस रहेगी हमारे पाँ फाइनास एक अच्छा एक फ्रीडम है। तो हम अपने जीवन में जो चाहते हैं, जो हमारी जुर्त है, जो हमारी जिम्मेदारियां हैं, वो अगरी समय पे हमारी पूरी होती रहेगी। क्योंकि एक मनी एक ऐसी चीज है। इत इत रिसोर्सिस। यह बगवार ने नहीं दिया। यह मैंनमेट रिसोर्सिस। और इसके हम से ही हमारी यह इतना मेजर रोल प्ले करता है हमारे जीवन में, कि इसके बिना हम यह सोचते हैं कि सर्वाइवल जो हना, वो कठीन हो जाए। तो फाइनेशल फ्रीडम हमारी लाइफ में बहुत जरूरी है और इसके लिए हम, मतलब यह इन प्राकेरेने किसी भी तरह से हम चाहते हैं कि इनको कई जो हैना अनेथिकल मीन से भी फाइनेशल फ्रीडम को क्रिएट करना चाहते हैं पर हम उसके लिए अडोकेट नहीं कर र अब देखा हमारे जीवान में हम हैं हमारी फैमिली है और यह समाज में खड़ी है तो इसके चार पिलर है चार में में जरूरत है में रिक्वार पिलर है पहला पिलर है हैपिनेस कि हम और हमारी फैमिली कुछ रहे हैं कियो सुनी जी बिल्कु ठीक कहने हैं है बिल्कु ठीक क health हमारा health जो है न देखो हम तो हैं परंतो हमारी health जो है न वो हमारी vehicle है अगर हमारी health अच्छी रहेगी तो हम अपनी life को जी पाएंगे enjoy कर पाएंगे तो हमारी एक good health भी होनी चाहिए third है हमारा respect और हमारे जीवन में हर इंसान की एखिडल-इच्छा है। और उसकी इजत रहे। जाए परिबार में हो, समाज में हो, जहां पे काम करता है, बिजिनिस कमेनिटी में हो, जहां भी हो, उसकी इजत रहे। ये इसकी undescribed और hidden सबसे बड़ी desire है और ये जो ना respect हमारी होनी चाहिए और fourth है adequate money अब ये adequate शब्द जो है न ये इसका हर वेक्ति के लिए meaning अलग अलग है absolutely नहीं है अलग अलग है अब एक वेक्ति है हमारे को है अगर हमारे को दूलाकर रुपे मिना income जाए शायद हमारे के लिए adequate हो और किसी के लिए जो बंदा आज जिए जिए में एक करोड कमा रहा है उसके लिए दूलाकर रुपे adequate ना हो तो adequate money जो है न ये हर आदमी के situation पे depend है परन्तु adequate money का मोटा मोटा जारन है कि जो हम अपने जिस लाइफ में को जी रहे है उसको अराम से जीए विदा बिना financial प्रशानी के जीए जो हम लाइफ में एक अपने means के अनुसार करना चाहते है एक reasonable level करना चाहते है वो उतना पैसा हमारे पास हो तो मैं उसको बोलूँगा वो adequate है हमारे लिए एडुकेट विटी वो जरूरी नहीं है दूसरे के लिए भी वही हो उसका level हमारे से भी उप़र हो सकता है नीचे भी हो सकता है तो it depends upon the every individual कि adequate money होनी जरूर चाहिए तो ये हमारे जीवन में चार पिलर है क्यों सुनिती इस बात से अगरी करते है बिद्कुल अगरी करते है इनका बैलन्स होना बहुत जरूरी है तो पर एक बात तो जरूर है इसमें आगे एक बात हो रहे है adequate money है फिर भी हमारे जीवन में happiness रहे हमारी good health रहे हमारी समाज में respect रहे घर में respect रहे यह जरूरी नहीं है money does not give any guarantee about these three things but lack of money lack of adequate money उससे यह तीनों चीज disturb होने की संभावना जादा है बहुत बढ़ी है क्योंकि जरूरी नहीं है है मेरे पाद पैसा तो 10 करोड है पर तू मेरे बच्चे नहीं मांते या मेरे बच्चे मेरी wife respect नहीं करती मुझे मेरी समाज में respect रही है तो happiness कहां से आई दूसरा हमारी हमारे पाद पैसा तो है खूब कमाया पर तू अपनी सेहत का ख्याल ही नहीं रखा और इस बहाने यार मेरे पैसा बहुता है अरे जैसे मर्जी आश करो जो मर्जी खाऊं जो मर्जी प्यों अरे भई हमारी 24 तो पीने की है पर अच्छी पैक पी रहे है और उसे साथ कुछ खा नहीं रहे और अपनी सेहत को अमारे सरीर में exercise भी नहीं कर रहे है तो हमारी good health कहां से रहेगी ultimately आज नहीं तो कल नहीं तो दस साल बाद असर तो दिखाएगी शरीप और आज की डेट के अंदर अच्छे-च्छे परिवारों में देखो कि वो डॉक्टर के पास में उनका डॉक्टर से कंटेक्ट बराबर रहता है क्योंकि गूड़ हेल्थ नहीं है तो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और गूड़ हेल्थ है तो काई को डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा अपने आप बैलेंस हो जाएगा और तीसरी चीज है रिस्पेक्ट अब रिस्पेक्ट जो है ना कई बारी कहते है न एक ओल्ड एज में है अगर माबाब बाब है अगर वो हम आरसाल पूरी जिनकी बाप बना रहता है न तो अपने बच्चों से मंगने की बजाए देता रहे तो उसकी रिस्पेक्ट रहेगी पूरी जिन्गी और जब कमाना था तब तक तो परिवार रिस्पेक्ट कर रहा था परन्तु जब कमाना बन्तु कर दिया और हो सकता हो जाए तो रिस्पेक्ट अब उसके बाद और समाज में रिस्पेक्ट चाहिए समाज में जो रिस्पेक्ट है वो भी हमारे पैसे की यूज से आ रहा है पैसे में पैसा itself is not does not give respect उसके use से आ रहा है अब आप देखो कि हमारा हमारे life में आप बिल गेट देखो वो दुनिया का मी राद में एक बिल लादी देखो उसके पास भी बहुत पैसा था पर उसकी नोगे कि रिस्पक समाज में नहीं थी क्योंकि वो अपने कारह जीवन में जो काम वो जो पैसे का यूझ गिया है दू इबराहिन की रिस्पक के है चुक्ता हाकता है तो पैसे का यूझ भी ऑना वह हमारे जीवन में रिस्पक्ट देव सकते हैं तो यह हमारी फैमिली इन चार पिलर्स पे खड़ी है और अब आगे अगर हम देखते हैं ति हमारे को जो ये पैसा आ रहा है कहां से आ रहा है हमारे जीवन में पैसा कहां से आ रहा है जो प्राइमरी सोर्स ओफ मनी इस अवर अर्निंग क्यापैसिटी हमारे जीवन में जो हम इस दुनिया में आये तो डेड़ फुट के थे डेड़ किलो के थे बोला भी नहीं आता है और हमने विद्धी सपोर्ट अवर पेरेंट हमने अपनी मेटाफिजिकल अनर्जी प्राप्त की और वी स्टार्टेट अर्निंग तो जो हमारी अर्निंग क्या पैस्टी है वो हमारी प्राइमरी सोर्स ऑफ इकम जो हमारी लाइव में आती है और जिसके जिसको यूज करके हम अपने को और अपनी फैमिली की लाइव को की लिविंग और आगे जीवन को चलाते हैं नेक्स दूसरा जो सोर्स है वो है एसेट्स हमारे जीवन में दो ही तरह से पैसा आता है इंकम आती है जो हमारी हम जो खुद कमाते हैं चाहे हम बिजनिस में हो चाहे हम प्रोफेशन में हो चाहे हम फैक्टरी ओनर हो चाहे जॉब करते हो हम अपने पहले तो हमारा primary source है कि जो हमारी meta-physical energy और उस meta-physical energy से हम जो पैशा कमाके कुछ बचक करते हैं और asset create करते हैं और जब asset creative होती है उसके बाद asset में भी हमारे को income मिलती है पर asset itself income नहीं देते हैं जब तक हमारी मेटाफिजिकल अनर्जी उसके साथ अटैच नहीं होगी तब तक एसेट इंकम नहीं देगा। आप मैं एक पलाट लेके छोड़ देता हूँ, एक मकान लेके छोड़ देता हूँ, खड़ा है, दस साल खड़ा रहे, एक पैसे की इंकम नहीं आए। परन्टू मैं उसके लिए किरायदार ढोगा। उस किरायदार बिल्डिंग का मेंटेनेंस करोगा और उसके उपर उसके साथ-साथ किरायदार को भी समालना पड़ेगा। उसको भी मलग ख्यालना करना पड़ेगा तो हमारी जो पहले वाली इंकम है हमारी सेल की वो है एक्टिव इंकम अगर हम फाइनास की लेंग्विज में देखे एक्टिव इंकम है पर ये वाली इंकम जो है हमारी ये है पैसिव सेमी एक्टिव इंकम क्योंकि इसमें हमारे जो म प्रफिजिकल अनर्जी है उसका रोल बहुत थोड़ा है दस पंद्रा परसेंट जब कि एक्टिव इंकम में हंडर्ड परसेंट हमारा रोल है और इसमें 10 परसेंट है अगर वो 10 परसेंट के साथ एक एसेट है और यह जब दोनों मिलती है तब जाके यह इंकम पैदा होती है रोल सेमी एक्टिव इंकम में में रोल एसेट का होता है तो यह हमारे दो तरह से हमारे लाइफ में इंकम आती है अब अब आप यह देखो कि जब हमारे जीवन में इंकम आ रही है परन्तु और उसमें एहम रोल हमारे मेटाफिजिकल अनर्जी का है तो हमारी लाइफ सेंट तो प्रप्रड प्रडिक्टिबल ग्यों सुनीर निए सोग्हां जी बिलकुल ठीक कहा रहें सर कि यह थे थदेखले सोड़ा सावर्ड प्रटिदिल ही है। अलो जो सेमी एक्टिव इंकम में क्या कह रहे थे मैं कह रहा हूं सेमी एक्टिव इंकम और एक्टिव इंकम के बारे में थोड़ा सा और प्रकाश डालें सर्थ देखो एक्ट्ली इंकम जो हैना हम अपने बॉडी माइड टाइम को यूज करके यह भगवान ने तीन हमारे को रिसोर्सिस दिया है हमारे पास से भगवान ने दिया है भगवान ने हमारे को चरीड दिया हार्डवेर दिमाग दिया अब उसमें डाल के हम क्या आउट्पुट ले रहे हैं वह हमारे उपर है और उसके बाद टाइम भी सबको बराबर दिया यह तीन रिसोर्सी तो भगवान ने दिया है और हम इन तीनों को यूज करके हम चोथा रिसोर्स पैदा कर रहे है ति आँ अब आप देखो चाहे मैं बिजनस से ले रहा हूँ बिजनस में भी मुझे ये तीनों स्वेज करने जो सर्वीस है जॉब करता हूँ उसमें भी तीनों ये यूज होते हैं और उसके मैं प्रोफेशनल हूँ, तो उसमें भी उसको तीनो तीनो रिसोर्सिस का यूज करना पड़ेगा, ये तीनो रिसोर्सिस यूज करना, इस दुनिया में जिस बंदे ने भी वेल्थ क्रियेट की है, दा प्राइमरी सोर्स अफ इंकम और वेल्थ इस आपका मेटाफिजिकल अनलजी, तरुनिंग कपैसिटी, सैल, आप ये देखो कई बंदे कहते यार मेरे को मैंने तो कुछ किया हिए, मेरे को तो बाप जाजा ने दस करोन दे दिया, अरे भाई माप जाजा ने भी तो एक समय म अपनी मेटाफिजिकल अनलजी को यूज करके, ही तो पैदा किया था, वो ठीक है, you are lucky enough that has been transferred past on to you, but main जो प्राइमरी सोर्स है हावारा, वो हम ही है, और डाक्टर एडम से विचने भी ये बात को अपने wealth of nation में लिखा है, कि every person has property in his own labor, it is so sacred, it should be invariably protected, इसका protection होना बहुत जरूरी है, यह बहुत पवित्र एक asset है, देखो इतना बड़ा जो अर्शास्त्री है, पूरी दुनिया मांते हैं, उसने भी ये बात रिखिये, और सेकेंड जो है ना, इसके लिए जो हमारी metaphysical energy है, इसमें हमारी हिंदी में बता दो, इन्होंने क्या बोला है, हिंदी में बोलना सब्सक्राइब एडम स्मीथ ने जो बोला है, उसको एक बार हिंदी में भी बता दो, उसका मज़ए बैडम स्मीथ ने ये बोला है, लिबर, अब ये लिबर हिंदी में, अब जो लिबर, एवरी परसन है प्रपरटी इन इस ओन लिबर, लिबर का मतलब क्या है, ये जो वो अपना समय, शरीर और ट्राइम लगाते हैं, जो भी काम कर रहा है, उसमें प्रपरटी है, वो एक प्रपरटी है, और ये इतनी पवित्र है कि इसको हर हालत में प्रोटेक्ट करना चाहिए, ये एडम स्मीथ का जी का, रिस्पेक्टेड एडम स्मीथ जी का, ये कहना था, तो इसलिए हमारी जो, और हम सब जहाई इस बात से, विधी और वो हमारे गरंते भी बोलते हैं, चनभंगोर जीवन की कली का, न जाने प्रात खिले ना खिले, हमारे शास्तर भी ऐही होती है, कि हमारा जीवन चनभंगोर है, मैं एक बात कहता हूं, कि इस दुनिया की अंद कि अंदर हमने ये चीज सामने ये चीज ये देखिय है, अरे यार अभी तो ठीकता हूं गया, क्यों सुनिर जी, आपने अभास किया ऐसा, किया है बिल्कुल, लेकिन सब लोग अक्सर एक बात मोलते हैं, चींटा ताकि कीजिए जे अनोनी होए, फिर क्या करें पर इसमें, नहीं अनोनी तो मैं आगे उसका जवाब आपको मिलेगा, ठीक, अच्छा, नेक्स में आता है, ओर क्यों सब्सक्रा जाओर कैया, तो अऩरक बा सरद है, अब देखो यहां यह आपकी उस बात का जवाब है कि अवर लाइफ रंस ओन प्रबैबिलिटी एंड एस्टीमेट अब जो आप कह रहे हो कि चिंता ताकी कीजिए चिंता काई की करनी है हमारी लाइफ तो प्रबैबिलिटी है अब आप बताओ सुनी जी अगले 25 साल में आपके साथ क्या होने वाला है अगर हम सोचें तो बढ़ापा आने वाला है अगर सोचें तो और पैसे की जुरूर्ट पढ़ने वाली है डिपेंडेंट होंगे या इंडिपेंडेंडेंट होंगे यह सब चीजें दिख रही है और जो अन्प्रेडिक्टेबल है वो कभी भी हो सकता है मौत कभी भी आ सकती है या तो जिन्दा रहेंगे या नहीं रहेंगे यह प्रबेंबलिटी है कोई गारंटी नहीं है और यह आप ग्राफ देखिए आपको ग्राफ दिखाई दे रहे हैं दिखाई दे रहे हैं सब अब इसमें देखिए एक साइड में लेफ साइड में 25 से शुरू है पिचासी तक राइड साइड में 25 से शुरू है पिचासी तक यह 25 से लेके वैसे तो यह ग्राफ जीरो से श दूनों चीजे हमारी probability चुरू हो गई, probability of living long और probability of death, क्या, छे मिने का बच्चे की death नहीं होती, क्या? होती है, सर. छे साल वाले की भी होती है? क्यों जी? वह बढ़ी है सेशन लेने है, सर, लेट सर. 16 साल वाले की भी होती है, 26 साल वाले की भी होती है, 36 वाले की भी होती है, और 76 वाले की भी होती है, और 86 वाले की भी होती है, क्यों जी? जी. सुनी थी, क्या, दो, छे मिने वाला बच्चा जिन्दा नहीं रहता? रहता है सर. छे साल वाला? वो भी रहता है. 16 साल वाला 16 सी वाला 66 साल वाला 66 साल वाला और 86 साल वाला 86 वाला वी रहता है तो यह probability है गारंटी नहीं है तो हमारे जीवन में दो ही चीज़ेशे है या तो हम रहेंगे या नहीं रहेंगे प्रोबिलिटी आफ लिविए अगर हम रहेंगे तो हमारे को पैसे चीह रहने के लिए और नहीं रहेंगे प्रोबिलिटी आफ देथ है तो फैमिली रिक्वाइर्स अमांट ओव मनी ओडियर लिविंग्स जो फैमिली हमारे उपर डिपेंडेंट है वो उसको पैसा चाहिए हम तो गए पर हमारी फैमिली तो है इसे लिए हमारी कम हम जीस प्रोफेशन में है उसका नाम है लाइफ इंशोरेंस यह डेथ इंशोरेंस नहीं है अगर हम गए तो जो हमारे उपर डिपेंडेंट है उनकी लाइफ तो रहने वाली है बढ़िवा, बढ़िवा उनके सर्वाइवल के लिए, उनके जीवन के लिए हमें अपनी लाइव का इंशयूरन्स करना है ये लग्जरी नहीं है, ये एक हमारी मोरल जूटी है कि हम जो हमारे उपर जीव डिपेंडन्ट है, जो हुमन बीङ डिपेंडन्ट है उसके लिए उसके benefit के लिए हम अपनी life का insurance करें क्योंकि हमारी earning capacity से वो जीवन चल रहा है तो हमारा जो life का game है वो sub probability का है अब life insurance कितना करें वो भी estimate लगाते हैं कोई 100% correct थोड़ी होता हूँ हमारा estimate है कि हम अपनी जीवन का जो monthly income है उसका 200 गुला हम अपना life insurance करें यह estimate ही तो है और scientific estimate है पर 100% guaranteed है तो नहीं है वो सकता ज्यादा हमारे को जुद पढ़ जाए हम मेडिक लेम करते हैं तो किस कितना इत estimate ही तो है जो future में कितनी जुद पढ़ जाए क्या पता कितनी जुद पढ़ जाए तो ठीक है सुनिल जी बिलकुल ठीक है तो अच्छा अब यह तो हुआ probability again अब हमारी जो life में जो income है income का flow है वो important है अब वो हमारी life में जो flow आता है वो भी impact होता है हमारे जीवन में क्योंकि uncertainty है वो दो events से impact होता है एक तो predictable event हमारे जीवन में है एक unprotectable है और यह events हमारे future में हमारे finance finance की requirement हमा finance में impact finance की requirement को एक की हमारे को दरकार होती है कि हम क्या हमारे life में क्या होगा है अगर आगे देखें तो हमारी income जो आ रही है कि उससे वाना गर्चल में अब हमारी income को कैसे बंद हो जाए कब बंद हो जाएगी हमें यह हमारी unpredictable event अगर हो जाए तो हमारी income बंद हो सकती है या कम हो सकती है या कुछ देर के लिए stop हो सकती है यह कौन से value हम एजे पिता एजे husband एजे son यह emotional value है और एक है आपका economic value मैं पांच लाग गरुपया कमारा हूं मिन्ने का वो भी गया मैं गया तो वो भी गया क्योंकि income तो self से आ रही है तो इन इनका effect जो एला यह red color से डिखी है इनका effect लगवा डेथ का तो permanent है और disability अगर आ जाए वो भी पर्मनेंट ही है तो इनका effect हमारी life में हमारे परिवार पे पर्मनेंट बड़ता है इंकम stoppage यह unpredictable है कब death हो जाए नहीं पता disability कब आ जाए बीमार कब हो जाए नहीं पता दीज आरा आन प्रडिक्टिव लिए अप्रडिक्टिव लिए में कुछ यह stoppage के बारे में बता रहा हूं बाकि इसके अंदर एक retirement है यह हमें मालूब न साट साल के बाद जन्री हम रिटार हों यह बिजनिस एक हमारा अगर हम बिजनिस में प्रडिक्टिबल है और यह जो प्रडिक्टिबल लिए हमारे को पैसा चाहिए अब रिटार्मेंट है तो उसके लिए पैसा चाहिए हमारे को अगर जिस रिस्पेक्टिवली जीना है तो हमारे पास पैसा चाहिए और इसके लावा प्रडिक्टिबल लिए हमारे बच्चे हैं उनका अब घर में बड़ा पैसा चाहिए और उसके बाद हमारा उसी शाधी के लिए पैसा चाहिए हमें यह सब सीविंग हमारे को पैसा गैपिटल चाहिए इसके लिए हमें को बच्चत करना ज्रूरी है और ये सब predictable event है, उसके बाद हमारी retirement आएगी, वो भी हमारी predictable event है, अगर हम अपने predictable income को, predictable events को अगर सही दंग से plan करेंगे, तो हमारी financial worries हमारी घर की चुखट से बाहर देगे अगर हम नहीं करेंगे, तो क्या होगा कि कई बारी क्या होता है, पहला goal आया, पहली जुर्ताई, वहाँ पैसा है, अगली पे भी है, तीसरी पे नहीं, फिर loan लो, और बोजाटो, और बोड़ापिव में तो loan भी नहीं मिलेगा भाई, काम करने की capacity भी कम हो जाएगी तो हमारी इंवेंट से हमारी लाइफ में बहुत इंपेक्ट रहती हैं, इसी लिए financial plan लाइफ के अंदर बहुत अप्री है, नेक्स हम देखते हैं, अब ये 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 हमारी दो तरह की इंपेक्ट के बारे में बात करता हूं, कि हमारे जीवन को कैसे इंपेक्ट करता हैं, हम जी रहे हैं, अब हम जी रहे हैं, तो हमारी ये जैसे बढ़ती है, हमारी जो ना probability बढ़ जाती है, ने थोड़ी, हम फिजी के हमारी अच्छी है, तो अगर गडबड है, तो उससे में भी death की probability बढ़ती है, जनरल हेल्थ है, अगर अच्छी नहीं है, हैबिट बेकार है, हमारे को बिमारी हो गई, deformity हो गई, सर्जरी हो गई, pregnancy है, लेडिंडी के case में, delivery है, durability है, बहुत सारी लेडिंडींकी death हो जाती है, फैमिली इस्त्रिय है हमारे भई पूरे परिवार में डायविटिक है यह जल्दी डेथ हो जाती है और यह अकुपेशन है मैं कुछ हजार डोस अकुपेशन कर रहा हूँ या मैं सीरिया में रहता हूँ डोमी साइड तो वहां में रोई लडाईयां होती है कब बढ़न जाओं फ्रिक्वेंसी पढ़ते हैं तो यह सारे कारण है जो हमारी लाइफ में एफेट कर सकते हैं और यह फ्रिक्वेंसी है यह फ्रिक्वेंसी बढ़ाती है और नीचे वाले जो कारण है यह हमारे लाइफ में उस फ्रिक्वेंस जो अगर यह इवेंट आ गई तो उसका कित्रा प एक ही source of income है, डूसरा, rise in income, अब ये severity हो लोग बार सचेंगे, मेरी income तो बढ़ रही है, तो severity कहां से बढ़ रही है, क्योंकि जैसे ही income बढ़ती है, हमारे personal expenses, हमारा lifestyle भी बढ़ता है, अगर वो कल को, अगर मालूब बंदा नहीं है, तो हमारी severity हमारे को ज्यादा धक्का लाएगा, जो बंदा पांच भी मंजिल पहना, अगर उसको तीसरी मंजिल प्याना पड़े, या ग्राउंड प्याना पड़े, वो तो ग्राउंड प्या जाएगा, पर मर जाएगा, वर्च पचास गज के मकान में रहती है, और हमने पढ़ाई अपने जीवने मुवम्बत्ती पर की है, आज हमारे को लाटन मिल जाए, पचास गज का जीवन मिल जाए, तो हमारा तो मत्राम ऐसे होगे, क्यों सुनिल थी? हमारा एस्पिरेशन क्या है, कि भाई मेरे को, भाई अपने घर के बच्चों को जाना, पूरे बड़ का टूर करें, अगर मेरी मैं उसके लिए काम करोगा, अगर नहीं करा पाया, तो मेरे जो एस्पिरेशन है, उसमें मेरे को परिशानी होगी, और इसका financial परशानी हो, बना हमें परशानी होगी, तो severity भी ज़्यादा बने चाहिए, अब liability है, मैंने loan ले लिया अपने से, वो भी एक severity है, उसका impact ज़्यादा है, कल को मेरी death होगी, तो मेरे परिवार को जुकाना पड़ेगा, तो वो भी तो उनके लिए बहुत बच्चे के marriage होगी, बच्चा आ गया, उसका बेटा हुआ, तो responsibility बढ़ गई, अगर कल को मैं नहीं रहा, तो पहले एक life dependent थी, अब दो life dependent है, तो मेरी उसके लिए severity बढ़ गई, उसके बाद मेरा new project है, venture है, अब venture है, project है, risk है, risk है, risk है, जब तक पूर ना हो, तो वो भी severity को बढ़ाएगा, और environment and legal, environment and legal को change आती है, उसके, यह societal commitment, मैंने society के लिए commitment का रखा है, कि भई मैं गउचाला में हर मिने 10,000 रपर दोगा, अगर नहीं दोगा, तो मेरी समाज, मेरी severity मेरे परिवार को देना पड़ेगा, तो यह ऐसे कारण है, जो हमारी जो event है, लाइफ में, जो ऐसी event है, यह हमारी लाइफ में, हमारे परिवार को इपट करती है, हमारी income को इपट करती है, ज्यादा है भी तो नहीं हो रहा, सुनिल जी, नहीं बहुत बढ़ी असरा, आप situation में लेके जा रहे हैं न, तो अच्छ जीवन में हमारे को पैसा किस लीची है, कि हमारी जो predictable, जो predictable event है, उसके लिए हमारे बच्चे की बढ़ाई के लिए, जो on-going हमारी responsibility है, जो हम income से पूरा करते हैं, उसके लिए पैसा चीए, प्लस जो हमारी responsibility, major responsibility है, जैसे बच्चों की है, उनको career settlement करना है, उनकी शादी करना है, वो भी responsibility है, अब वो responsibility तो होगे, उसके बाद एक महम responsibility है, जो खुद के लिए है, और जिस मत्री ने हमारे जीवन को सकून दिया, बच्चों को पाला, हमको पाला, हमारी जीवनों में शांती बढ़ाया रखिए, उसके प्रति है, क्योंकि हमें अपनी life को, अब देखो, बच्चों को पढ़ाये, लिखाये, परिवार चलाए, अपने माता पिता की, वो सेवा करे, उनको देखे, जीए, उसके बाद, बच्चे, बच्चे हमारे इंडिपेंडेंट हो गए, और अपना कमाने लगए, अब हमारा जीवन, अब बच्चे हमारे इंडिपेंडेंडेंट हो गए, तो हमारी जीमेदारी, मेन जीमेदारी, फर्स राउंड ऑफ मेजर रस्वोन्सिबिल्टी, अब हमारे को, उनके लिए हमें नहीं सोचना जाओंगे, वो पड़ा, अपने कमाने लगए, अपनी जीवन को कुछ चलाएगे, अब अब हमारा जो मेन, अगला जो पड़ाव है, वो है, खुद के लिए जीना और अपनी पत्नी को एक शकून व्रिजज़िद्गी देना अब हमें अपने लिए जीना है अब हमारे बच्चे कमाने लग गए अगर हमने जब हमारी बच्चों के लिए हमने जो निभाई है परिवार के लिए जो on उनको एक्सपेंसिज किया है उनकी शादी के लिए किया है उसी पीरण के दोरान हमें कुछ अमाउंट चाहे वो दस परसेंट हो अपनी इंकम का या बीस परसेंट हो वो अपने लिए भी रखना चाहिए ताकि जब हमारे बच्चे इंडिपेंडन्ट हो जाएंगे तो हम 55-60 साल के हो जाएंगे और हमारी अर्निंग कैपैस्टी भी टाउन हो जाएगी और हमारे को कहीं से लोन भी नहीं मिलेगा कि भाई हम जोना अपने रिटार्वेंट के लिए इंकम पैदा करेंगे और कैपैस्टी टू एडिजस्ट्मेंट करने की भी खतम हो जाएगी तो उस समय हमारे पास एक अपने को जीने के लिए एडिक्वेट अमाउट बबनी होना चाहिए और उसकी तैयारी हमें सुरू से करनी चाहिए जब बच्चों के लिए करने हैं तो अपने लिए भी तैयारी सुरू से करनी चाहिए क्योंकि बच्चे हमारे 25 साल तक हमारी लाइफ पे हमारी इंकम पे आधारित है परन्तु हम अपनी इंकम पर जब तक जीवन चलेगा तब तक आधारित है हम सुर्चे बच्चों को कर दे या बच्चे अपने आप केर करेंगे बच्चे हमारा हक है वो हम उनको बोल सकते हैं कि भई हमने बिटा तुम को पाला तुम हमको पाला हमारे खराब भी नहीं है बच्चे ऐसा नहीं है कि नहीं खराब है हमारे बच्चे भी अच्छे है बट उनकी देखो उनकी जो ना लाइफ में जो लाइफ स्टाइल है वो हमारे से कहीं आ गया है मैं आपको एक एक जामपल देता हूँ मैं अपने जीवन मी जब मैं पढ़ा तो नो पैसे वारे स्कूल उपढ़ा जब मेरा बेटा स्कूल में गया तो नो सोर रुपे मीना थे मेरा पोटा जा रहा है तो सोड़ा जार रुपे मीना है आप देखो इन बच्चों के उपर इतना खटचा है अगर अपना बोज़ भी हम इन बच्चों के उपर डाल देंगे तो कई बारी हमें लएगा या और वो जो हमारा बेटा होगा वो सोचेगा अब पापा की जुर्द पड़ा करो या मैं बच्चे के लिए कर पूँ तो उसको कंप्रोमाइज करना पूँ अगर हम अपने लिए प्रोविजन क्रियेट करते हैं इंडारेटली हम अपने बच्चो की लाइक को जुआएकुल बढ़ा रहे हैं हम उनकी मदद कर रहे हैं कि तुम भी अपनी अच्छी जिन्दगी जीओ और हमारी परो आपको फाइनेशली बड़न हमारा जोना उनके उपर नहीं है तो उसके लिए ये हमारी जीवन की में रिक्वार्मेंट है इस साड़ से ज अपसा एडिक्वेट मनी का पॉर पर तियार कर नेना चाहिए ताकि हमारे को एक और रइगुलर गर्रणटिट एंड पैसिव इंकम आए अब पहले बोला था मैंने एक्टिव इंकम एक मोला था हमारे शरीर का उसमें महम रोल है एक है हमारा सेमी एक्टिव उसमें भी शरी का मेटा फिजिकल अनर्जी का रोल है परन्तु रेटायरमेंट के लिए जब हमारी सेल्प की इंकम डाउन फाल पे होगी या नहीं रहेगी तब हमारे पास एक एसेट ऐसी होनी चाहिए जो हमें हमें रेगुलर इंकम दे अगर नहीं मिलती ना लो तो क्या होगा अब हमारे इंडिया की हैल पेज की स्टड़ी है देखो जो यह पहले वाली स्टाइड में देखो हमारे पास तीन रोड है यह रह गया प्रीज की एक तो यह हमारा फ्यूचर में या तो हम अगर हमने क्रियेट कर लिया कुछ तो हम इंडिपेंड़न हो जाएगी और अच्छा क्रियेट किया तो हो सकता है कि हम इंडिपेंड़न भी रहें और कभी बच्चे को जूट पड़े तो हम यह कह सकते हैं बिटा तेरा बाप जिन्दा है कितने पैसे ठीए काई को परशाद है ले तो हम कंट्रिबूटिंग भी हो सकते हैं और अगर देखो इस सिच्वेशन मे आप यह इसाब लगाओ हमारे परिवार में क्या रहेगा हमारी क्या रहेगा बच्चे फिर भी हमारी इज़त करेंगे रिस्पेक्ट करेंगे क्योंकि हम उनके बर्टम नहीं है और हम टाइम टाइम सपोर्ट करेंगे वो चीज आज की डेट में है I am enjoying it in my life I am 66 year old I am enjoying it और second road जो हमारा है अगर हम अपने इस retirement की planning को इस goal को नहीं करते तो हम क्या करेंगे हमारे पर कोई भी out नहीं है सिरफ बच्चों को कहेंगे बच्चों की support से हमारा life शबी अब जब support करेंगे उनकी situation क्या होगी मन से करेंगे या मजबूरी से करेंगे वो हर एक आदमी को उस समय है जो situation भी होती है तो पता लगता है पर uncertainty तो आगए जो मैंने पहले वर्ड यूज किया था कि हमारा life शबी अंसर्ट है तो अंसर्ट है तो आगए या अगर वो नहीं करेंगे तो society के उपर dependent हो तो ये चीज़ हो सकते है तीसरा option में हमारे पार retirement केटी है क्या रहेगा ना घर से support मिल रही है ना हमने कुछ बनाया तो भई अपन अपने को पहले दंदे को हम पकड़के रखते थे कि भाई तू दे अमारे को पैसा ची ये परिवार के अब सिच्वेशन में हम अब धंदा अमारे को पकड़के रखेगा तो यह हमारी तीन सिच्वेशन है इसलिए हमारे जीवन के अंदर अगर हमारे को चलाना है अपनी financial freedom करनी है तो हमारे को हमारी अच्छा अगर नहीं हुई अब यह हमारा एक पेज का एक वो है इसके अंदर एक सर्वेवा था हमारे हिंदुस्तान में इन retirement planning बहुत कम लोग कर रहे हैं और उसमें पहला सर्वे के बोलता है 45-42 परसेंट felt disrespected जो retirement के टाइम पे 42 परसेंट लोग वाग कि जतनी है परिवाद और 37.8 परसेंट यह से verbally abused उनको सुनने तो भी मिलता है और 28 परसेंट लोगों को ऐसे हैं जो एकनोमिकली अब्यूज किया जाता है वो सैन करते हैं और इसमें जो ज़्यादा करने वाले हैं वो हमारे बच्चे हमारी टोटरिला यह major abuser हैं और उसके बाद भी अब्यूज कर करने के बाद भी यह 53 परसेंट लोगों ऐसे हैं चुप चाप सहते रहते हैं कुछ action करी नहीं सकते हैं कुछ भी नहीं है और उन से जब पूछा गया कि भाई आपको यह इतना परसेंट जो है ना यह इतना परशानी होती है आप कुछ क्यों नहीं करते हैं क्या कारण है तो कि यह जिए प्रपरटी है है मैं हमने प्रपरटी बाद दी है कुछ है नहीं कुछ है और सेकर्ड कारण है बातलर परसेंट लोग वाई यह कहते हैं कि हमारी मॉन्तरि निंकम नहीं है ना डिसी ना उल्ली का रहे है यह नहीं है अगर होती हम इस चीभी सक्तित है तो मंतरी means financial freedom यह पैसा आ रहा है तो इसलिए हमारी life के अंदर दो चीज होने बहुत जरूरी है या तो हमारी खुद की income तो हमारे life में financial freedom रहेगी और या ऐसी asset हो जो हमारे को income दे सके अब इस asset में क्या गुण होने चीए कि यह जो ना हमारे को regular income हमारे को पता हो guaranteed हो इतने पैसे आने है regular आने है और यह asset ऐसी होनी चाहिए कि इसमें ना तो पैसा खर्चो ना time खर्चो ना कुछ करना पड़े maintain करने के लिए और it should be insulated और यह एक ऐसी asset हो जो depreciate ना हो कम ना हो value में और एक ऐसी asset हो जिसको हम दे नी सकते किसी को दे भी ना अब आपकी FDI है मैं 75 साल का होगा गेटी पहाद रखके बच्चे ले लेगे अगले ना चाले अब N.U.T. हमने डा रखिया वो सारी उमर मिलनी है मैंने मिलनी निकलनी नहीं तो यह यह किसी को हम दे भी ने सकते और एक लास्ट है इमुनिटी टू क्लाइमे क्लाइमिटीज अब भुज में देखो भुकाम बागा क्लाइमिटीज है भुकाम है उन से फुरी है तो यह यह ऐसी एसेट होनी चाहिए इस तरह कि अगर यह छे गुण है हमारी एसेट में तो हमारे को यह फ्राइनिंशल प्रेडम की तरफ ले जा सकती है अब लास्ट में यह मैं आपको कहना चाहता हूँ कि अबर एक्सपेंडीचर आप पेरीनियल देखो हमारी जब बच्चे हम थे तब भी एक्सपेंसी हमारे सीर पे हुआ हमारे पूपर हुआ जब हम कमाने लगे तब भी एक्सपेंडीचर कर रहे थे और जब रिटायर होगे हमारी इंकम बन होगी तब भी हमारा एक्सपेंसी चल रहा है तो एक्सपेंसी तो हमारा पेरीनियल है सदा बहार है पूरे जीवन में चलेगा hence we need perennial income in life हमारे जीवन में perennial income आनी चाहिए हम खुद कमा के पैदा कर रहे हैं या हमारे को asset दे पर वो regular आनी चाहिए और that will bring financial freedom in our life वो हमारे जीवन में financial freedom लाएगी और ultimately that will lead to peace अब इस दिए मुझे last में एक ये last slide है मुझे बहुत अच्छी लगती है Vivekan Nandji कि we are responsible for what we are हम अपने जीवन के लिए खुद responsible है and whatever we wish ourself to be और जो हम अपने जीवन में बढ़ना चाहते हैं उसके लिए we have the power to make ourself हमारे पाफ पावर है हम अपने आपको अपनी चिंदगी को बढ़ा सकते हैं बिगाड भी सकते हैं बढ़ा भी सकते हैं if what we are now has been the result of our own past action हमारी जो जिस मुकाम पे आज खड़े हैं हम अपने पुराने जो हमने काम कियें उसकी वज़े से हम यहां हैं जिस मुकाम पे हैं जिस स्टेटस पे उसकी वज़े से है इट सट्रीदी फालो देट वाटवर भी स्टू भी अब हम अपने जीवन में इन फ्यूचर में क्या करना चाहते हैं इन फ्यूचर कैन बी प्रडूच्ट बाई और पार प्रेजेंट एक्शन आज हमारा निर्ना है वो ज्यादा रिटर्न के चक्कर में उस में, उस में, उस में वो एसेट मना लेती हैं बच्चे ले जाते हैं अब हम उनके उपर डिपन्ड़न हो जाओ तो हमारे को हमारा डिसीजिएन हमारी जिद्दी को अच्छा कर सकता है हमारा जिंदगी को खराब कर सकता है, हमारी जिंदगी में financial freedom ला सकता है, यह हम समी है हम ब्रहम स्मीत, मैं ही ब्रहम हूँ, मैं ही अपने जीव्न का नियुद माता हूँ, और मैं ही अपने जीवन का destroyer रहूं, कुछ गलती हो गई हो मेरे को माप करना मेरे पाथ जो मैं के आपके सामने चेर कर सकता था वो मैंने किया अभी मैं पांच मिनट बाद में सब को अन्मिट करूंगा इससे पहले हमारे बीच लियाफी के नैशनल प्रेजडेंट रनवीर शर्मा जी है हुए है उनकी अभी हाली में मिटिंग हुई है मैं रनवीर जी को मंत्रिच करता हूं वह बताएं मिटिंग में क्या हुआ था कि बाकि हमारे सब लोग इसके बारे में जनवीर जी, जनवीर शर्मा जी, अन्मूट कर लिजे सर अपने आपको, जनवीर जी, अन्मूट, प्लीज, जी सर, वेलकम सर, थेंक यू सर, गुट मॉनिंग एवरीवड़ी सभी को परश्चो प्रभात और नमस्कार, धन्यवार देंक साथ, मैं तो बड़े उनको सुन रहा ता अरुडा जी को, अब उम्र तो बता रहे हैं कि वो 66 नौजवार है, लेकिन उम्र का निचोड नोने जो डाला है, इसमें आज की मीटिंग में बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, थेंक यू अरुडा साब, आपने धीवन के पूरे उसको जो है, आज हम लो देता हूँ, डैंक साब, अभी हम लोगों की एक जो कंसल्टेटिव कमेटी या इन्फॉर्मिशन शेरिंग कमेटी बीटिंग एक मैनेजमेंट के साथ रेगुलर होती है, अभी जो हुई थी, तो हमने एजेंडा उनको दिया हुआ था मैनेजमेंट को, कुछ ऐसे मैनेजमेंट के साथ पारता की, क्योंकि अभी जो है कुछ आई आई आडिये से रिलेटिड जो इशूज है, चाहिए वो बीवा सुगम हो, बीवा विस्तार हो, वाहा को, उसको लेके अभी कन्फॉजन लोगों में है, और मैनेजमेंट का क्या उसमें उनका अपना रविया है, हमने जानना चाहा था, तो जादे इस पर तो मैनेजमेंट भी नहीं कर पाया था, लेकिन सुगम तो आई रहा है, और साथी साथ जो नई चीज़ें थी, जो हमने अपने एजेंटा में रखी थी, जैसे ग्रेडिड पनिश्मेंट, वो हमको एजे फेडरेशन लीडर के साथ कम चोटी सी गलती पर भी सीधे-सीधे जो होता है कि जो एजेंट के पास में, जो सुरू से लेकि जब एंटरी से लेके और एंड तक, उसकी लाइफ जो अखिवल एक काम में चली जाती है, और पूरा परिवार उस पर टिका होता है, और उसको मैनेजमेंट कभी भी ट्राक से उसको जो है तलवार की धर बातलवार की नौक से उसको लड़ा देता है, तो ग्रेट पनिश्मेंट का में ँट है, वो गवड Sum Oct ने यह कह के इस दिया कि यह मेनेजमेंट के इस्चvous है, इसको मैनेजमेंट ही जो है, वह एक्ट में हैं लेकिन इस बात पर तयार हुआ है और इसमें कुछ जरूर सकारत में कदम उठाएगा एक ग्रूप इंशोरेंज का बहुत सब जगे से यह आती है कि ग्रूप इंशोरेंज जो है हमारा जो एज है 69 वो आगे जो है बढ़नी चाहिए और यह कोई एज नहीं है हम लोग भी जो है उसको पूरा खरने जा रहे हैं तो उसके बाद क्या होगा तो ग्रूप इंशोरेंज के हलेंज की वो थर्ड पार्टी और नेक्स इंशोरेंज के उस पर रहता है लेकिन जो है मनिमेंट ने का कि ठीक हम इस पर जो है एक अलग से फिर से एक्सरसाइज करते हैं कुछ उसमें कौश बढ़ सकती है या जो है कुछ है मोंग की कमी हो सकती है यह सारी चीए लेकिन लोग करेंगे कुछ नब कुछ तीसरी बात थे एक बहुत बड़ी बात थी जो हमरे किलंब मेंबर से तो जो मैंबर अब कोई 85 का हो गया 80 का हो गया more than 70 का हो गया और working capacity उतनी रही रहती है और जो nominal criteria है उसका वो criteria अगर फुल्फिल नहीं कर पा रहा है तो उसके fringe benefits सारे चले जाते हैं वो ठीक है अगर उसकी एज उसने अगर life membership ले ली है तो उसको यह एक तमगा तो मिला रहेगा कि उसा वो member है लेकिन उसको benefits तो कोई नहीं मि हमने का यह तो गलत बात है उसको यह करना चाहिए कि उस समय अगर कोई suppose कोई cm क्लब मेंबर है और उसका जो उसकी इन्फोर्स पॉल्सी या renewal commission उसके जैडम क्लब मेंबर का है तो next क्लब की उसकी monitoring benefits उसको मिलने चाहिए या DM क्लब का है उसको पूरा कर रहा है तो उसको मिलन कर दी जा यह बात management ने स्विकार की और उसको भी उन्होंने जोगा एक्जामन करके और उसको लागू करने के लिए उसमें कुछ solution निकाले के लिए उन्होंने assurance दिया क्योंकि हमारी information chair and meeting में ततकाल कोई चीज निकल के नहीं आती है plotting होती है तैयार करते है management का लड़ाई भी हुई जब लगे रहे लगे रहे लगे रहे लगे रहे लगना पड़ता है साव इसमें आपको इसी तरह अंडर राइटिंग को लेके जो है term insurance की अंडर राइटिंग को लेके लोगों की हमरे पास जो है feedback था किसा वो जो है computation of income को उसमें वो शामिल नहीं करते हैं पच्छी साल की उसमें अगर कोई नया लड़का है उसको जो है उसकी तीन साल के return मांगते हैं तो इस तरह की feedback तो उसको भी लेके हमने उसको आपका एक बच्चों के लिए और दिव्यांगों के लिए plants हो है introduce करने एक मैंने especially जीवन ये वीमा लाव ये बच्चों के लिए policy के लिए convert करने के लिए मैंने का कि इसका हम बहुत अच्छा लाव ले सकते हैं अगर दो साल के बच्चे को इसमें entry age दे दी जाए इसकी age शायग मैं समझता हूँ 8 साल या 12 साल है सब जीवन वीमा है बही आपका यह रहता है कि आपको जो है 18 साल से पहले जो मैजर बच्चा हो जाता मैजर हो जाता तो उसको दे देते हैं दो साल के बच्चे को दस साल का प्रीमियम पेंग टर्म और 16 साल बाद आप मैचरोटी दोगी तो मैंने कि इसको अगर आप convert कर दोगे तो लोगों क का एक सेग्मेंट ऐसा है जो चूटे बच्चे को जो है हाइर एजूकेशन के लिए 18 साल से या 19 साल से उसको पैसा चाहिए होता है तो यह जो नोट किया और सेकर्टी मार्केट किया और इसको जो है इसके ऊपर जो है कुछ करने का तो इस से निश्यत रूप से मेरा मानना है कि इससे इसमें बढ़ेगा अगर आपको भी डेंक साव अगर कोई एक अच्छा एक ड्राफ्ट बना सके तो आप मुए दे दीए फिर मैं जो उसको इसका पूरा क्योंकि मैं जादे कोई एक्षरिस्ट या उसमें नहीं हो लेकिन एक मोटा मार्टी उनको मेरा यह समानना इसमें कुछ होगा तो इसमें हो ना किलब कंवेंशन का लोग के वो थे तो किलब कंवेंशन अब फरवरी और मार्च से इतना समय आ गया है कि आप यह पॉसीबिल नहीं है तो जिन लोगों ने ओप्ष्ण का लिया हुआ था और जिनोंने अपना तो आप दूसरे उसमें अ थे था कि हम उनको सम्मानित करना चाहते थे लेकिन क्या है कि वो चार M.D. चार की डेट एक साथ नहीं मिल पाई चेर्मेन की एक साथ नहीं मिल पाई उधार E.D. सुधा करें उनके फादर एक्सपायर होगे थे पंद्रे दिन या और कोई उप्शन लेना चाहते तो ले सकते हैं उनके लिए थोड़ा सा पैसा बढ़ा दीजे भई फैर तो एक यह हुआ एक इंपावर्मेंट के लिए भी हमने बात की यह जो कमसे कम बीस रुपे या पच्छीस रुपे उसकी जो है टांजिक्शन फीस जो है इंपावर्मेंट की हो और इसके लिए हम अब आपको बताओं कि जो मैनेजमेंट ने हम सो कहा एडी मारकेटिंग ने हमारे फ्यूचर के लिए उन्हों ने कहा कि एक तो जो है यह एक मोबाइल एप ला रहे है और वो ला रहे है उसका सेल्स प्रोसीजर को जो है डवलप करने के लिए यह केवल एजेंट का एप और उनका मेनेजमेंट का कहना है वो आने वाला है और दूसरा एक भीमा सुगम टू भी यह नहीं सोरी आनंदा आनंदा टू भी जो है वो आने वाला है आनंदा वर्जन टू तो आनंदा यह वन और आनंदा टू भी उसमें वो क्या लेके आते हैं देखने की बात है और मैंने पुछ चीजे और जनरल जो है इसका आपका वर्किंग कल्चर को लेके भी जो है चेंज करने का समय आ रहा है एक ट्रेनिंग पार्ट में आपके जितने भी एस्टी सी जेटी सी जो हैं उनमें जो आप वहाँ पर फैकल्टी मेंबर को भीजते हैं वो जादे तर फैकल्टी मेंबर्स वो होते हैं या तो जो रेटायरमेंट के नजदीक होते हैं और आसपास अपनी पुश्टिंग चाहते हैं या जिनको पनिश्मेंट दिया जाता है उ लिए ट्रेनिंग दे रहे हैं हाँ मैंने का एक प्रॉडेक्ट ट्रेनर्स की आवश्च रहता है आप जो आपने जितने भी आपके जो यह जो एबीम सेल्स हैं वो सब क्लेरिकल काम में लगा दे आप पर एक टाइम था कि जब एबीम सेल्स की डूटी होती थी को एजेंट के स सेल्स प्रमोशन से लेके जुआ हैं उनको कोई प्रोड़क्टिविटी का यह प्रोड़क्ट मैनियर का काम नहीं करते हैं अच्छा अब तो मैंने कहा कि आप जो है जो हमारे एजेंट्स कमिनुलिटी में से MDRT हैं COT हैं TOT हैं या जो अच्छे किलम मेंबर्स हैं तो मैंने गुलाइए तो उन्होंने ट्रेनिंग पार्ट के उपर भी जो है यह हमें एशूर किया कि नहीं साब यह तो ट्रेनिंग पार्ट के लिए और नहीं बलके हमारे सजेशन को एप्रीशेट भी किया तो अच्छा एक जो मैं आपको बहुत अच्छी बात कि जो गिरेचुटी ह हमारे लोगों को मिलती है अब गिरेचुटी जो आदमी ले रहा है सिक्स्टी का ले रहा है सिक्स्टी फाइव का ले रहा है सीनियर होके ले रहा है पता ही नहीं लगता है ब्रांच में कि कौन आदमी ने कितने दिनों तक सेवा की कंटीनियसली वो लाइसी के साथ में समाहरों करके सारे एजेंट और स्टाफ के बीच में सम्मानित करना चाहिए उसे दूपों देना चाहिए उसे मुमेंटों देना चाहिए तो जिससे और लोगों को भी मोटिवेशन मिले कि भई जो है लाइसी के साथ के वाल यह नहीं है कि जो काम से बत्रबारे काम किया है हम और एक उस अवस्था तक हम जो है आपके साथ strongly और हर तरह से जुड़े रहे हैं तो उनको सम्मानित किया जाना चाहिए यह उन्हों में जो है तो इस तरह की कुछ चीजें थी जिनको लेके बहुत बढ़िया अरण वीचर बहुत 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 थैंक यू सर आपका शेरिंग के लिए अच्छा एक बात बता दूँ आपको कि मैंनेजमेंट है यह जरूर किया है कि बहुत ही ब्राइट फीचर एजेंट्स का आने जा रहा है एजेंट्स को घबढ़ाने की ज़रुद्वत नहीं है एजेंट्स को परिशान हो की देगे अब क्या ब्राइट फ पैशन रहा उतके लिए पहले मैं चाहूंगा